बॉलीवुड Actress Kareena kapoor एक ऐसी थॉरो प्रोफेशनल हैं जो न सिर्फ अपने प्रोफेशनल करियर को इनकैश करती हैं, बल्कि अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी हुई हैपनिंग्स को भी पूरी तरीके से इनकैश करती हैं। अब चाहे मामला उनकी सैफ अली खान से शादी का हो या फिर उनकी पहली औलाद तैमूर अली खान का बर्थ हो या फिर उनकी सेकेंड प्रेगनेंसी हो, करीना कपूर एक ऐसी एक्ट्रेस हैं जो कभी भी बॉलीवुड से ब्रेक नहीं लेती हैं और न ही कभी भी अपने फैंस और फॉलोअर्स से डिस्कनेक्टेड रहती हैं। अब रिसेंटली करीना कपूर एक बार फिर से अपनी सेकेंड प्रेगनेंसी के बाद ट्रोल होना शुरू हो गई हैं और इसके पीछे कारण क्या है ये बताने से पहले आपने अगर अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पेज को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसे लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि तभी आपको हमारे रोज़ पब्लिश होने वाले एंटरटेनिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी। आइए बढ़ते हैं आगे और आपको बताते हैं कि अब करीना कपूर खान के वापस सोशल मीडिया पर सुर्खियों में आने और ट्रोल होने का क्या कारण है। करीनाकपूरखान्स प्रेगनेंसी बाइबल, ये बुक करीना कपूर खान ने रिसेंटली रिलीज करी और इस बुक के मुताबिक करीना कपूर खान के दूसरे बेटे का नाम जहांगीर है। सोशल मीडिया पर अब इसको लेकर काफी चर्चाएं हो रही हैं। दरअसल करीना कपूर की किताब करीनाकपूरखान्स प्रेगनेंसी बाइबल में उनके दूसरे बेटे का नाम जहांगीर बताया गया है, लेकिन इससे पहले करीना कपूर ने अपने दूसरे बेटे का नाम जय बताया था। जय नाम तो लोगों के गले से नीचे उतर गया, लेकिन जब लोगों को ये एहसास हुआ कि करीना कपूर के दूसरे बेटे का नाम जहांगीर है तो उन्होंने करीना को ट्रोल करना शुरू कर दिया। जहां करीना कपूर ट्रोल हुई नहीं कि वहीं Swara Bhaskar मैदान में आ गईं, क्योंकि अक्सर वो अपने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स को लेकर सोशल मीडिया पर चर्चित ही रहती हैं। इस मामले में भी Swara Bhaskar पीछे नहीं हटी और अपनी वीरे दी वेडिंग वाली करीना कपूर खान फ्रेंड के बचाव में मैदान में उतर पड़ी। करीना कपूर को सपोर्ट करते हुए स्वरा ने ट्वीट करते हुए लिखा, किसी दंपत्ति ने अपने बच्चों के नाम रखे हैं और वो दंपत्ति आप नहीं हैं, पर आपकी इस पर राय है कि नाम क्या है और क्यों है। आपके दिमाग में ये एक मुद्दा है जिससे आपकी भावनाएं आहत हैं, तो आप इस दुनिया के सबसे बड़े गधों में से एक हैं। सोशल मीडिया पर Swara Bhaskar का ये ट्वीट तेजी से वायरल हो रहा है। छोटे बेटे के जन्म के अलावा करीना कपूर बड़े बेटे तैमूर के जन्म के बाद के अपने अनुभव को भी करीना कपूर ने बड़े बेटे तैमूर के जन्म के बाद के अपने अनुभव को भी इस बुक के जरिए शेयर किया। करीना कपूर ने अपनी किताब के जरिए खुलासा किया कि जब उन्होंने बड़े बेटे तैमूर को जन्म दिया था तो वो काफी मुश्किलों से गुजर रही थीं। हाल ही में twitter पर अपने दूसरे बेटे के नाम को लेकर सैफ करीना ट्रेंड करने लगे थे। यूजर जहांगीर के नाम पर इस तरह भड़क गए हैं कि कुछ ने तो यहाँ तक कह दिया कि उन्हें अपने अगले बेटे का नाम औरंगजेब या फिर बाबर रखना चाहिए, क्योंकि दोनों ही शासकों की पहचान क्रूर शासकों के तौर पर होती है। वेल, जैसे ही करीना कपूर को फॉलो करने वालों को इस बारे में पता चला कि करीना कपूर ने अपने दूसरे बेटे का नाम जहांगीर रखा है, तब से वो करीना कपूर के पीछे बुरी तरह से पड़ गए हैं। अब देखना यह है कि करीना कपूर इस मामले में सफाई कब देती हैं। जबकि गौरतलब है कि करीना कपूर ने पहले अपने दूसरे बेटे का नाम जय बताया था, लेकिन उनकी इस किताब के जरिए उनके फॉलोअर्स को ये संकेत मिल रहे हैं कि करीना कपूर ने अपने दूसरे बेटे का नाम जहांगीर रखा है। अब इन दोनों में से ही कौन से मामले में सच्चाई है, ये तो करीना कपूर ही बता सकती हैं। लेकिन फिलहाल अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पेज को लाइक कर दीजिए।